नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच का पाठ तीन, जिसका नाम है खेलकूद और व्यायाम। जैसा कि आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, हमारे तीसरे पाठ का नाम है खेलकूद और व्यायाम। यह एक स्वास्थ्यपरक वार्तालाप है, अर्थात इस चैप्टर में आपको एक स्वास्थ्य से जुड़ी बातचीत बताई गई है। ठीक है, स्वास्थ्य यानी सेहत, सेहत से संबंधित जानकारी आपको इसमें बताई गई है। आगे में देखते हैं, इस चित्र में आपको बहुत से बच्चे खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सभी के बच, सभी बच्चों के चेहरों पर मुस्कान है, सभी खुश दिखाई दे रहे हैं। बच्चों, जब आप भी खेलते हैं तो आपके मन में भी खुशी होती है, चेहरे पर मुस्कान दिखाई देती है, आप उत्साह से भरे हुए रहते हैं। परंतु प्रतिस्पर्धा के दौर में कुछ बच्चे इस व्यायाम और खेलकूद को बेकार समझकर इसे समय की बर्बादी मानते हैं, पर वे नहीं जानते कि खेलकूद और व्यायाम हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना ज़रूरी है। जब हमारा मन शरीर स्वस्थ रहेगा तभी मन में स्फूर्ति और ताजगी रहेगी और मन में एकाग्रता बढ़ेगी। जो भी हम पढ़ेंगे वो लंबे समय तक हमें याद रहेगा। तो बच्चों, इस पाठ में इसी बात को एक नंदिता और उसकी चाची के माध्यम से बताया गया है। चा, चाची जी नंदिता के माध्यम से यह समझाने का प्रयास करती हैं कि स्वास्थ्य के लिए व्यायाम और खेलकूद का क्या महत्व है। तो आइए देखते हैं शोभना चाची नंदिता को क्या समझा रही है। नंदिता की शोभना चाची दिल्ली से आई तो नंदिता को देखकर हैरान रह गई। बोली, नंदिता क्या बात है, आजकल कुछ खाती पीती नहीं हो, इस तरह सूखती क्यों जा रही हो, तुम्हारा चेहरा भी बुझा बुझा सा है। ये सुनकर नंदिता हंसकर बोली, नहीं चाची जी, आपको ऐसे ही लग रहा है, मैं ठीक तो हूँ। पर नंदिता की माँ ने बताया, शोभना, इसका घूमना फिरना या घर से बाहर जाना तो शुरू से ही कम था, मगर इधर जब से परीक्षाएं आई हैं तब से इसने घूमना फिरना बिल्कुल ही बंद कर दिया है। सारे दिन कमरे में बंद रहती है। सुबह हो या शाम, इसके मुंह से सिर्फ एक ही बात सुनाई पड़ती है, मुझे परेशान ना करो, मुझे अच्छे नंबर लाने हैं, इस बार प्रथम आकर दिखाऊंगी। मैं बार बार समझाती हूँ कि सेहत ठीक रहेगी तभी तो पढ़ाई लिखाई भी कर पाओगी, अगर बीमार पड़ गई तो क्या होगा। यह सुनकर शोभना चाची चिंता में पड़ गई। नाश्ते के बाद शोभना चाची ने नंदिता को अपने पास बुलाया। बोली, नंदिता, प्रथम आना तो अच्छी बात है, पर उसके लिए तुम्हें किसने बताया कि तुम बिल्कुल किताबी कीड़ा बन जाओ? घूमना फिरना, पार्क में खेलना, कसरत करना सब छोड़ दो। जब शरीर स्वस्थ होता है तो मन भी ताजगी से भरा होता है, उसमें नए नए विचार आते हैं, जो कुछ पढ़ो वह याद भी रहता है। सच कहूँ नंदिता, तुम अपना बहुत नुकसान कर रही हो। ये सुनकर नंदिता एक क्षण के लिए चुप रह गई, जैसे अंदर ही अंदर उसे अपनी गलती पता चल रही हो। धीरे से बोली, पर चाची जी, क्या मैं खेलकूद और व्यायाम कर सकती हूँ? शोभना चाची बोली, भाई ज़्यादातर व्यायाम ऐसे हैं जिन्हें हम आराम से कर सकते हैं। अपनी अपनी शारीरिक ज़रूरत और रुचि के अनुसार उनमें से कुछ व्यायाम चुने जा सकते हैं। धनुरासन, शवासन, सूर्य नमस्कार, ये सब ऐसे ही आसन हैं जिनसे पूरे शरीर का व्यायाम हो जाता है और शरीर में रक्त संचार तेज़ होता है। फिर प्राणायाम तो ऐसा आसन है जिससे फेफड़े मजबूत होते हैं। आमतौर पर जितनी ऑक्सीजन हमें चाहिए उतनी हम नहीं ले पाते, लेकिन प्राणायाम से जब भरपूर सांस अंदर जाती है तो उसके साथ ऑक्सीजन की भरपूर मात्रा भी जाती है, जिससे पूरे शरीर में स्फूर्ति का संचार होता है। नंदिता ध्यान से सुन रही थी। शोभना चाची आगे बोली, कुल मिलाकर योग हो या व्यायाम, इनसे शरीर के साथ साथ मन में ताजगी आती है और मन की एकाग्रता बढ़ती है। इसलिए अगर तुम प्रथम आना चाहती हो और अधिक नंबर लाना चाहती हो तो तुम्हें खेल और व्यायाम से दूर भागने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि शाम को थोड़ा समय निकाल कर पार्क में खेल लोगी तो इतना फ़ायदा होगा कि तुम कम समय में ही दो गुना याद कर लोगी और परीक्षा में अधिक नंबर ले आओगी। अब सोचकर बताओ कि खेल और व्यायाम से फ़ायदा है या नुकसान? अब नंदिता को समझ आ गया था कि पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद और व्यायाम भी बहुत ज़रूरी है। शाम को शोभना चाची पार्क में जाने लगी तो नंदिता बोली, ठहरिए चाची जी, मैं भी चलूँगी। पार्क में नंदिता ने दूर दूर तक फैली हरियाली को देखा। बच्चों को झूला झूलते देख उसके मन में भी हिलोर पैदा हुई। वह भी झूला झूलने लगी। शोभना चाची पीछे से धक्का देकर उसे ज़ोर ज़ोर से झुलाने लगी तो वह बहुत देर तक खिलखिलाती रही। झूला झूलने के बाद जब दोनों घर आने लगी तो देखा कि एक कोने में कुछ लड़कियाँ बैडमिंटन खेल रही थी। शोभना चाची ने उस तरफ़ इशारा करते हुए कहा, देखो नंदिता, तुम तो कह रही थी कि मैं क्या खेलूं, कुछ समझ नहीं आ रहा, पर जा चाह वहाँ राह। देखो ये लड़कियाँ कितने मज़े से बैडमिंटन खेल रही हैं। नंदिता हंसकर बोली, हाँ चाची जी, अब मैं भी खेलने करूँगी। मैं आज ही अपनी सहेली नीना से बात करती हूँ। हम दोनों रोज़ शाम को पार्क में खेलने आया करेंगे। अगले दिन शोभना चाची गई, लेकिन नंदिता उनकी सीख नहीं भूली। शोभना चाची ने उसे जो राह दिखाई, उससे उसके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ भर गईं। तो देखा बच्चों, नंदिता कितनी बड़ी गलती कर रही थी। सिर्फ पढ़ाई से ही काम नहीं चलता, स्वस्थ रहने के लिए हमारे शरीर को व्यायाम और खेल कूद की भी ज़रूरत पड़ती है। जिस तरह हमारे बौद्धिक विकास के लिए पढ़ाई लिखाई ज़रूरी है, उसी तरह शारीरिक विकास के लिए खेल कूद और व्यायाम का भी उतना ही अधिक महत्व है। तो इस पाठ से हमें क्या संदेश मिला कि पढ़ाई लिखाई के साथ साथ खेलना कूदना भी ज़रूरी है। तो बच्चों, आप भी, आप सब भी क्या करेंगे, पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद के लिए भी समय निकालेंगे ताकि आपके, आपका शरीर स्वस्थ रहे, मन में स्फूर्ति और ताजगी का संचार हो और जो भी आप पढ़ें वो लंबे समय तक आपको याद रहे। आगे देखिए, इसी पाठ के कुछ कठिन शब्द आपको यहाँ पर दिए गए हैं, यहाँ उनका अर्थ दिया गया है, जिन्हें हम एक बार दोहराते हैं। क्षण, पल, रक्त संचार, खून का प्रवाह, व्यायाम, कसरत, शवासन, शव की तरह सीधे लेट जाना, प्राणायाम, लंबी सांस लेने का आसन, धनुरासन, वह आसन जिसमें शरीर को धनुष का रूप दिया जाता है, स्फूर्ति, चुस्ती फुर्ती, ताजगी, नयापन, रुचि, दिलचस्पी, एकाग्रता, एक जगह ध्यान लगाना, बुझा बुझा सा, मुरझाया सा, सुस्त सा, हिलोर, तरंग, सेहत, स्वास्थ्य, नुकसान, हानि, ऑक्सीजन, प्राणवायु। तो ये आपके पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों के अर्थ थे। उसी के नीचे आपको श्रुतलेख शब्द भी दिए गए हैं, जिनकी आप लिखकर प्रैक्टिस करें ताकि आप इन शब्दों को लिखते समय कोई गलती ना करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।